Welcome दोस्तों OnePlus Nord N30 SE जो स्मार्टफोन है ये दुबई में तो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है और ये काफी जल्दी इंडिया में भी लॉन्च होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम फुल डिटेल में बात करेंगे कि OnePlus Nord N30 SE 5G के इंडियन यूनिट में हमें क्या कुछ कब तक और किस प्राइस पे देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन से। तो लुक एंड डिजाइन की अगर हम बात करें तो लुक एंड डिजाइन आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा, जिसके टॉप लेफ्ट में आपको कैमरा हाउसिंग देखने को मिलेगी, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगा एंड OnePlus की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी एंड मैट फिनिश के साथ प्लास्टिक का बैक एंड प्लास्टिक का ही फ्रेम देखने को मिलेगा और आगे की साइड में आपको मिडल पंच होल के साथ फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलेगी और गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल दोस्तों लुक एंड डिजाइन हमें काफी अच्छा एंड प्रीमियम देखने को मिलता है एंड बिल्ड क्वालिटी भी हमें अच्छी देखने को मिलती है। Overall look and design and build quality में आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और नेक्स्ट हम स्मार्टफोन के डिस्प्ले पार्ट की बात करें तो आपको इसमें 6.72 इंचेस की full H D plus I P S L C D display देखने को मिलेगी, जो कि आपको 90 हर्ट्ज के हाई रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलेगी। 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिलेगा, 600 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी, 93% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा एंड गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिलने वाला है। ओवरऑल दोस्तों प्राइसिंग के अकॉर्डिंग डिस्प्ले स्पेक्स हमें अच्छे देखने को मिलते हैं, तो आपका कंटेंट वॉचिंग में एंड मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहेगा, व्यूइंग एंगल्स आपको अच्छे देखने को मिलेंगे, कलर्स अच्छे देखने को मिलेंगे एंड 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो एक्सपीरियंस स्मूथ रहेगा। साथ ही 600 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है तो आपका इंडोर एंड आउटडोर विजिबिलिटी भी अच्छी रहने वाली है। तो ओवरऑल दोस्तों डिस्प्ले स्पेक्स हमें अच्छे देखने को मिलते हैं, तो डिस्प्ले पार्ट में आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और नेक्स्ट हम स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस पार्ट की बात करें तो आपको इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि फाइव जी बेस्ड एक पावरफुल चिपसेट रहने वाला है। और four G B RAM one twenty eight G B storage and six G B RAM one twenty eight G B storage and eight G B RAM two fifty six G B storage वाले वेरिएंट भी देखने को मिलेंगे। एंड इसमें आपको L P D D R five X RAM and U F S two point two storage आपको इसमें देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल दोस्तों चिपसेट हमें काफी अच्छा एंड पावरफुल चिपसेट देखने को मिलता है, एनर्जी एफिशिएंट चिपसेट है और साथ ही रैम एंड स्टोरेज वेरिएंट आपको अच्छे देखने को मिलते हैं, रैम एंड स्टोरेज टाइप भी आपको अच्छे देखने को मिलते हैं। तो आप इसमें नॉर्मल से हाई लेवल गेमिंग कर सकते हैं, high multitasking, high editing work, rendering work या किसी भी तरह का हाई टास्क आप आराम से कर सकते हैं। ओवरऑल परफॉर्मेंस पार्ट में भी आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और नेक्स्ट हम स्मार्टफोन के कैमरा पार्ट की बात करें तो आपको इसमें 50 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। और रियर कैमरा से आप 1080p 60 FPS and 1080p 30 FPS तक आराम से शूट कर सकते हैं। और साथ ही 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जिससे आप 1080p 30 FPS तक आराम से शूट कर सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों प्राइसिंग के अकॉर्डिंग कैमरा स्पेक्स भी हमें अच्छे देखने को मिलते हैं, तो कैमरा पार्ट में भी आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और नेक्स्ट हम स्मार्टफोन के बैटरी बैकअप की बात करें तो आपको इसमें 5000 एम एच की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिलेगी और साथ ही 33 वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट रहने वाला है। तो 5000 एम एच की एक बड़ी बैटरी, साथ ही एनर्जी एफिशिएंट चिपसेट है, आईपीएस डिस्प्ले है, तो ओवरऑल कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है। तो आपका हाई से हाई यूसेज में आपको एक से डेढ़ दिन तक बैटरी बैकअप मिल जाएगा और नॉर्मल यूसेज में आपको आराम से डेढ़ से दो दिन तक बैटरी बैकअप मिल जाएगा। और साथ ही 33 वोट का सुपर वुक फास्ट चार्जर है तो आप इसे काफी जल्दी रिचार्ज भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल बैटरी बैकअप में भी आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और नेक्स्ट हम स्मार्टफोन के कुछ एक्स्ट्रा डिटेल की बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने मिलेगा, डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने मिलेगा, एनएफसी का सपोर्ट देखने मिलेगा and side mount and fingerprint sensor देखने मिलेगा, IP54 की रेटिंग देखने मिलेगी, चार्जिंग के लिए आपको टाइप सी पोर्ट देखने मिलेगा, फेस अनलॉक फीचर एंड छोटे मोटे सारे सेंसर देखने मिलेंगे and Android 13 out of the box देखने को मिलेगा। ओवरऑल दोस्तों एक्स्ट्रा डिटेल में अभी आपको कोई भी कमी रहने वाली नहीं है। और लास्ट में स्मार्टफोन के मेन हाईलाइटेड प्राइसिंग की बात करें तो जो इसके रूमर आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इंडिया में इसकी स्टार्टिंग प्राइस आपको थर्टीन टू फोर्टीन थाउजेंड के अराउंड हमें देखने मिलेगी, जो कि OnePlus की ब्रांडिंग के अकॉर्डिंग और साथ ही स्पेक्स भी हमें अच्छे देखने मिलते हैं। तो प्राइसिंग मुझे तो अच्छी लगी। खैर आपको स्मार्टफोन की प्राइसिंग कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।